Hey guys, welcome back to my channel Outright Man. उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम और सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली चीज़ के बारे में बात करेंगे, जो कि है साइनस। सबसे पहले जानिए साइनस होता क्या है। तो जब हमारा बोन स्ट्रक्चर बनता है तो हमारे स्कल में कुछ जगहों पर खाली हिस्सा रह जाता है। ये ज़्यादातर आपके माथे के पीछे, आपकी आंखों के पास या आपकी चीक्स के पास होता है। ये खालीपन एक जेली मटेरियल से भरा होता है, जिसे हम म्यूकस कहते हैं या बलगम कहते हैं। ये आपके खाली हिस्से को बचा कर रखता है। मगर जब कुछ कंडीशंस में वायरस आपकी बॉडी में जाता है और बैक्टीरिया इस जेली या म्यूकस में फंस जाता है तो वो मल्टीप्लाई करता है, जिससे आपको परेशानी होती है और ये म्यूकस ज़्यादा हो जाता है, जिससे आपकी नाक बहने लगती है या आपकी नाक बंद हो जाती है और आपको छींकें आती हैं और फिर जो एक्सेस यानी एक्स्ट्रा म्यूकस जमा होता है वो निकलने लगता है। मगर साइनस परेशान करता क्यों है? तो इसके पीछे कुछ कारण है, जैसे कॉमन कोल्ड या सर्दी ज़ुकाम। जब किसी को ज़ुकाम होता है तो साइनस ज़्यादा परेशान करने लगता है या अचानक आपके आसपास के माहौल में बदलाव आने से आपकी बॉडी जल्दी ठंडी गर्म हो जाती है, तब भी आपको परेशानी होती है। और जो सबसे कॉमन चीज़ होती है, जब किसी की नाक की बोन या हड्डी बढ़ जाए या टेढ़ी हो जाए तो उसे दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, या आपकी नाक के अंदर एक्स्ट्रा मांस बढ़ जाए, जिसे हम नेज़ल पॉलिप कहते हैं, उसकी वजह से भी साइनस से परेशानी होती है। जब कोई इंसान साइनस की परेशानी से गुजर रहा होता है तो वो ही इसके दर्द को समझ सकता है, क्योंकि जब आपको साइनस परेशान करता है आपको छींकें बार बार आती हैं, आपकी आंखें भारी हो जाती हैं, आंखों में से पानी आता है, सिर दर्द करता है, आंखें दर्द करती हैं और आपका कुछ करने का मन नहीं करता। जब एक्सेस म्यूकस बॉडी में हो तो वो एक कारण बनता है कि आपके मुंह से बदबू आने लगती है, जो कि बहुत गलत चीज़ है। साइनस कुछ कारणों की वजह से ज़्यादा बढ़ जाता है। सबसे पहला कारण है जब किसी को डस्ट एलर्जी हो। जब जब आपके आसपास के माहौल में डस्ट ज़्यादा होती है तो वो आपके नाक में जमा हो जाती है, जिससे आपको छींकें आने लगती हैं और आपकी तबीयत ख़राब हो जाती है। जिन लोगों को साइनस की प्रॉब्लम होती है उन्हें अपने घर में पेट्स भी नहीं रखने चाहिए, क्योंकि उनके बालों से या उनकी स्मेल से आपका साइनस ट्रिगर हो सकता है। दूसरा कारण है जब हम ज़्यादा रेशा बनने वाली चीज़ों का सेवन करते हैं, जैसे जंक फूड। जंक फूड बहुत जल्दी म्यूकस फॉर्म करता है बॉडी में, और जब रेशा बॉडी में बढ़ जाता है तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जिन लोगों को साइनस की प्रॉब्लम होती है उन्हें ठंडी चीज़ें तो बिल्कुल नहीं खानी चाहिए, क्योंकि ठंडा खाने से उनका साइनस बढ़ जाता है, जिससे दिक्कत होती है। देखिए, साइनस कोई बीमारी नहीं है, एक कंडीशन है जिसे नेचुरल तरीके से ठीक किया जा सकता है। अगर आपको साइनस है तो सबसे पहली चीज़ जो आप कीजिए वो है आप डेयरी प्रोडक्ट्स लेना बंद कीजिए, और अगर ले रहे हैं तो उनका सेवन आयुर्वेद के अनुसार सूरज डूबने से पहले कर लेना चाहिए। ज़्यादा डेयरी प्रोडक्ट खाने से आपकी साइनस की परेशानी बढ़ सकती है, क्योंकि आपके शरीर में रेशा बनने लगता है।
आपके लिए जंक फ़ूड और कोल्ड ड्रिंक्स बहुत ही बुरी हैं, क्योंकि इनसे भी आपकी परेशानी बढ़ सकती है। ज़्यादा तीखा खाना खाने से भी आप परेशान हो सकते हो। मतलब अगर किसी को साइनस है तो उसे खुद समझना और देखना पड़ेगा कि उसकी परेशानी किस कारण से बढ़ती है। अब बात आती है कि इसे ठीक कैसे करें। सबसे पहली और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप गर्म पानी पीने की आदत डालें। एक बार आपको ब्रश करने के बाद और रात को सोने से पहले गर्म पानी ज़रूर पीना चाहिए। और जब आप सुबह ब्रश करें तो अच्छे से अपनी ज़बान को भी साफ़ करें और देखें कि उस पर कोई गंदगी ना जमी हो। ये भी एक कारण बनता है मुँह से बदबू आने का। और ब्रश करने के बाद गुनगुने पानी में नमक डालकर कुल्ला करें और गरारे करें। ऐसा करने से आपका रेशा खत्म हो जाएगा और जब आप गर्म पानी पीने की आदत डालते हो तो आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है, जिससे खाना अच्छे से पचता है और रेशा नहीं बनता। दूसरी चीज़ है, अपनी डाइट में इम्यूनिटी बढ़ाने वाली चीज़ें खाएँ, जैसे विटामिन सी जिसमें ज़्यादा हो, जैसे आंवला, संतरा या कोई भी चीज़ जो आपकी बॉडी को सूट करे। जब आपकी बॉडी अंदर से हेल्दी होगी, आप कम बीमार पड़ेंगे और आपको साइनस की परेशानी नहीं सताएगी। तीसरी चीज़ है, अपने आप को एकदम गर्म ठंडा होने से बचाएँ, जैसे नहाने के बाद सीधा पंखे के नीचे ना जाएँ, एकदम एसी वाले कमरे से बाहर ना जाएँ, ज़्यादा सर्दी में खुद को कवर करके रखें, जिससे आपको परेशानी का सामना ना करना पड़े। चौथी चीज़ है, वर्कआउट या योगा करने की आदत डालें, जिससे आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो और आपको कहीं ब्लॉकेज फील ना हो, जिससे आपके शरीर में रेशा नहीं बनेगा। योगा में भी कुछ ऐसे आसन हैं जिससे ब्लॉकेज खोली जा सकती है, जैसे कपालभाति। जब हम कपालभाति करते हैं तो हम अपने पेट से प्रेशर लगाते हैं, जिससे आपको ब्लॉकेज नहीं होती और अगर है तो वो धीरे धीरे खुल जाती है। आप नेति भी कर सकते हैं, इसमें जल नेति या रस्सी से कर सकते हैं, मगर ध्यान रहे अगर आपको ज़्यादा परेशानी है तो नेति का अभ्यास ना करें, नहीं तो आपको और दिक्कत हो सकती है। दोस्तों, ये मत सोचिए कि साइनस कोई बीमारी है और आप इसके लिए दवाइयाँ खाना शुरू कर दो। हाँ, आपको दवाई कुछ समय के लिए आराम ज़रूर देगी, मगर छोड़ने के बाद फिर वही हाल हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको साइनस ख़त्म करना है तो आप अपने लाइफस्टाइल, अपने पॉजिटिव एटीट्यूड और अपनी डाइट से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, अक्सर कहा जाता है prevention is better than cure, और वर्कआउट भी ज़रूर करें। As I always say, stay healthy, stay fit.